Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लेकर के आए हैं एनसीईआरटी एनसीईआरटी क्लास टेन के हिस्ट्री को, भारत और समकालीन विश्व को, जिसमें आज का हमारा चैप्टर है भारत में रा, राष्टवाद का उदय उदय चैप्टर थ्री है। और इस चैप्टर से हम बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है इस चैप्टर का, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो आपको पता होगा, हम जब चैप्टर को एक्सप्लेन कर रहे थे तो उस समय भी हम बताए थे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में किया की गई थी की गई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा। और इसके प्रथम अध्यक्ष थे डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। तो राइट आंसर हो जाएगा option four, eighty eighteen eighty five. Congress की स्थापना कब हुई थी? 1885। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बदले के पहले सॉरी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। जब 1885 में कांग्रेस की स्थापना हुई थी तो पहले अध्यक्ष चुने गए थे व्योमेश चंद्र बनर्जी और एम ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई थी 1885 में। तो राइट आंसर हो जाएगा व्योमेश चंद्र बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बाईस में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया था? बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चौरी चौरा हत्याकांड हो जाने के कारण, हिंसा हिंसात्मक घटना के कारण 1922 ईस्वी में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। महात्मा गांधी के द्वारा असहयोग आंदोलन असहयोग आंदोलन इसलिए चलाया गया था क्योंकि महात्मा गांधी का मानना था कि अगर सरकार को हम असह सरकार को हम सहयोग देना ही बंद कर दें तो सरकार धराशायी होकर गिर जाएगी। तो महात्मा गांधी द्वारा महात्मा गांधी के द्वारा आह्वान किया गया था कि आप सरकार को सहयोग देना ही बंद कर दे, तो इसलिए महात्मा गांधी के द्वारा असहयोग आंदोलन चलाया गया था, जिसको महात्मा गांधी ने 1922 ईस्वी में चौरी चौरा के हिंसात्मक घटना के कारण इसको वापस ले लिया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, चौरी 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 चौरा चौरी के हिंसात्मक घटना। चौरा चौरी ये स्थान है यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद स्वराज नामक पुस्तक की रचना किस किसके द्वारा की गई थी? तो हिंद स्वराज नामक पुस्तक की रचना महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। राइट आंसर इसका हो जाएगा महात्मा गांधी। हिंद स्वराज, हिंद स्वराज की स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस सौ छह ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। राइट राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ ऑप्शन टू उन्नीस सौ छह ईस्वी। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस वर्ष बिहार के चंपारण इलाके का दौरा किया था? तो चंपारण इलाके का दौरा और सत्याग्रह भी किया था गांधी जी ने 1917 ईस्वी में नील आंदोलन। नील नील के विरुद्ध, नील के खेती के विरुद्ध यह आंदोलन चलाया था, सत्याग्रह किया था महात्मा गांधी ने 1917 ईस्वी में और इसमें उनको सफलता भी मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ? तो असहयोग खिलाफत आंदोलन 1920 ईस्वी में शुरू की गई थी 1920 में असहयोग खिलाफत आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग असहयोग आंदोलन के दौरान अवध के किसानों का नेतृत्व किसने किया? तो बाबा रामचंद्र ने असहयोग आंदोलन के दौरान अवध के किसानों का नेतृत्व किया था, बाबा रामचंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश की गुडेम पहाड़ियों में आदिवासी किसानों के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो अल्लूरी सीताराम राजू ने किया था। आंध्र प्रदेश की गुडेम पहाड़ियों में आदिवासी किसानों के विद्रोह का नेतृत्व अल्लूरी सीताराम राजू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दशक की शुरुआत में उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैला था? किस दशक की शुरुआत में उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैला था? तो 1920 के दशक में उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैला था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन 1920। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा यह गीत को लिखा गया था, वंदे मातरम गीत को राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा इस गीत को लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूना पैक्ट क्या था? तो पूना पैक्ट गांधी जी और अंबेडकर के बीच में जो समझौता हुआ था उसी को पूना पैक्ट के नाम से जाना जाता है। तो ये पूना पैक्ट है गांधी जी और अंबेडकर के बीच का समझौता, ये पूना पैक्ट है। क्योंकि दलितों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्रों की मांग की गई थी, तो उसी दौरान महात्मा गांधी ने आमरण अनशन जेल में ही कर दिया था। तो इसके बाद फिर महात्मा गांधी और अंबेडकर के बीच में पूना पैक्ट हुआ, पूना समझौता हुआ, तो उसी को पूना समझौता के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कवर ऑफ इंडिया पुस्तक का लेखक कौन था? तो डिस्कवर ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक लेखक हैं Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru discovery of India पुस्तक के लेखक हैं जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवनींद्रनाथ टैगोर कौन थे? अवनींद्रनाथ टैगोर एक चित्रकार थे, चित्रकार थे अवनींद्रनाथ टैगोर चित्रकार थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the folklores of southern India किसने लिखी थी?
तो अवनींद्र नाथ टैगोर ने the folklores of southern India को लिखा था, अवनींद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में किस शहर में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की गई थी? तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना दिल्ली में की गई थी उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, दिल्ली में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the folklores of southern India नामक लोक कथाओं के संकलन वाली किताब निम्न में से किस भाषा में छापी गई थी? बंगाली में, तमिल में या फिर कन्नड़ में? तो इसको तमिल में छापा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किन महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ किया था? तो नमक कानून तोड़ करके उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ किया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटना था। इस नमक कानून का उल्लंघन महात्मा गांधी ने समुद्र किनारे जा करके समुद्र के पानी से नमक को बनाया और इस, इस प्रकार से नमक कानून का उल्लंघन हुआ और नमक कानून को तोड़ा गया था महात्मा गांधी के द्वारा। महात्मा गांधी ने नमक को एक हथियार के रूप में देखा और वो उनको लगा कि एक मंच, एक राष्ट्रीय एकता लाने के लिए लोगों के बीच नमक एक महत्वपूर्ण कड़ी होगा, क्योंकि नमक चाहे वो अमीर वर्ग के लोग हो या फिर गरीब वर्ग के लोग हो, सभी के द्वारा नमक का प्रयोग किया जाता था और ये भो, भोजन का एक प्रमुख स्रोत के रूप में नमक है। तो महात्मा गांधी को ऐसा लगा नमक को अगर हम इस आंदोलन का प्रतीक बनाएं तो सभी लोग में एक राष्ट्रीयता की भावना जागेगा, सभी लोग एकजुट होकर के अंग्रेज को एक साथ विरोध करेंगे और इसलिए महात्मा गांधी ने नमक को अपना प्रतीक बना करके इस आंदोलन को, सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके नेतृत्व में अवध किसान सभा का गठन किया गया था? किसके नेतृत्व में? तो बाबा रामचंद्र के नेतृत्व में अवध किसान संगठन का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन कब भारत पहुंचा और इसका विरोध क्यों हुआ था? तो आपको पता हुआ कि साइमन कमीशन में जो जितने भी सदस्य थे, सारे सदस्य अंग्रेज थे, एक भी भारतीय नहीं था और यही कारण था विरोध का। तो उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में भारत पहुंचा बम्बई साइमन कमीशन और किसी भारतीय सदस्य को इसमें ना शामिल किए जाने के कारण इसका विरोध हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद गांधी जी ने किस स्थानों पर सत्याग्रह आंदोलन चलाया था? तो साइमन कमीशन आयोग जो का गठन हुआ था 1927 ईस्वी में और मुंबई पहुँचा था 1928 ईस्वी में। तो 1928 हो जाएगा। यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है साइमन कमीशन कब भारत पहुँचा था? तो 1928 होगा कि 1928 में भारत में पहुँचा था। 1927 में इसका गठन हुआ था, लेकिन भारत पहुँचा था 1928 में, लेकिन कोई इसमें कोई एक भी सदस्य भारतीय नहीं होने के कारण इसको विरोध किया गया था और साइमन कमीशन गो बैक का नारा दिया गया था, नारा से स्वागत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद गांधी जी ने किन स्थानों पर सत्याग्रह आंदोलन चलाया था? तो दक्षिण अफ्रीका से आने के बाद गांधी जी ने गांधी जी ने चंपारण आंदोलन, खेड़ा और अहमदाबाद तीनों जगह 1917 ईस्वी और 1918, 17 और 18 के बीच में आ, उन्होंने आंदोलन को चलाया था। 1917 में चंपारण आंदोलन, 1918 में खेड़ा और अहमदाबाद में भी, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक भी 1918 में ही चलाया था इन्होंने दक्षिण अफ्रीका के से आने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मद्रास की नटेला शास्त्री, सॉरी नटेसा शास्त्री ने तमिल के किस विशाल संकलन की चार खंडों में प्रकाशित किया है? तो the folk folkways of southern India. Next question, satyagraha के विचार में किन दो बातों पर जोर दिया जाता है? तो सत्याग्रह के विचार में सत्य की शक्ति पर आग्रह, यानी सत्य की सत्य के लिए आग्रह करना और सत्य की खोज, तो इन्हीं दो बातों पर विचार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉलेट एक्ट को काला कानून क्यों कहा जाता है, कहा गया है? तो यह अन्यायपूर्ण एक्ट के द्वारा राजनैतिक कैदियों को बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रखने का अधिकार मिल गया था और इसीलिए इसको काला कानून के नाम से जाना जाता था, क्योंकि अधिकार किए गए सॉरी वो जो व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को अगर गिरफ्तार कर लिया जाता था तो उसको न तो वकील और न ही दलील के लिए उसको इस तरह का पेश करने का मौका नहीं दिया जाता था, इसीलिए रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे मातरम गीत कब और किसने लिखा, इसमें किसका गुणगान किया गया है? तो उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ सत्रह ईस्वी में बंकिमचंद्र चटर्जी ने लिखा और इसमें भारत माता का गुणगान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार ने अठारह के पश्चात प्रेस की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध क्यों लगा दिया था? तो भारतीय समाचार पत्रों द्वारा राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने के कारण, क्योंकि आपको पता है कि राष्ट्र भारत में राष्ट्रवाद के उदय का कारण में से एक कारण भी है एटीन एटी एटीन फिफ्टी सेवन का जो विद्रोह हुआ था वह भी एक महत्वपूर्ण कारण है। तो एटीन फिफ्टी सेवन का जो जो विद्रोह हुआ था उसको, उस विद्रोह के बाद राष्ट्रवाद को उस बढ़ता हुआ जो लोगों के बीच राष्ट्रवाद जो बढ़ रहा था, उस पर रोक लगाने के लिए भारतीय समाचार पत्रों द्वारा समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो 1885 में मुंबई में हुई थी इसकी स्थापना ए हुम के द्वारा और पहले अध्यक्ष थे W C Banerjee. Next question है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो वोमेन बनर्जी थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस सौ बाईस में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया? क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। तो चौरी चौरा हिंसात्मक घटना के कारण इसको महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। हिंद स्वराज नामक पुस्तक की रचना किसने के द्वारा की गई थी? तो महात्मा गांधी के द्वारा। जब महात्मा गांधी जेल में थे उसी समय हिंद स्वराज नामक पुस्तक की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुस्लिम लीग की स्थापना। तो मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस वर्ष बिहार के चंपारण इलाके का दौरान का दौरा किया था? तो 1917 ईस्वी में नील की खेती के विरोध में उन्होंने बिहार के चंपारण में उन्होंने दौरा किया था और सत्याग्रह भी किया था और उसमें सफलता भी मिली थी जिसमें तीन कठिया के विरोध में। तीन कट्ठे में नील की खेती करना अनिवार्य किया गया था ब्रिटिश सरकार के द्वारा। और इसमें दोहन हो रहा था दोनों तरफ़ से किसानों को। एक तो नील के खेती करने से वो खेती ज़मीन का उर्वरक शक्ति नष्ट हो जा रहा था और दूसरी ओर नील के से जो पैदा होता था उसको ब्रिटिश सरकार सस्ते में खरीद लेती थी। तो दोनों तरकार दोनों प्रकार से किसानों का दोहन हो रहा था। तो इसी को, इसी के विरोध में महात्मा गांधी ने चंपारण का दौरा किया और वहाँ सत्याग्रह किया और उसमें सफलता भी मिली उनको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग व खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो 1920 ईस्वी में असहयोग और खिलाफत आंदोलन का शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान अवध के किसानों का नेतृत्व किसने किया था? तो बाबा रामचंद्र ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश की गुडेम पहाड़ियों में आदिवासी किसानों के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो अल्लूरी सीताराम राजू ने। आ, आ, पूरा क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, फिर भी हम लोग देख लेते हैं, रिपीट करने से तो क्वेश्चन याद भी हो जाएगा, हमें फ़ायदा भी मिलेगा। और नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दशक की शुरुआत में उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैला हुआ था? तो 1920 के दशक में उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूना पैक्ट किन के बीच हुआ? तो अंबेडकर और गांधी के बीच में हुआ था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच में। Next question, discovery of India पुस्तक के लेखक कौन है? तो जवाहरलाल नेहरू। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अविंद्रनाथ टैगोर कौन थे? तो एक चित्रकार थे। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन किसने शुरू किया था? तो अली भाइयों के द्वारा, मोहम्मद अली और शौकत अली, ये दोनों भाई थे। तो अली भाइयों के द्वारा, अली बंधुओं के द्वारा खिलाफत आंदोलन की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइमन कमीशन।
भारत कब पहुँचा था? तो 1928 ईस्वी में, क्योंकि 1927 ईस्वी में साइमन साइमन कमीशन का गठन हुआ था और भारत उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में पहुँचा था। ऊपर में रॉन्ग दिया हुआ था, क्योंकि क्वेश्चन पूछ रहा था कि साइमन कमीशन का भारत पहुँचा था और इसका विरोध क्यों हुआ था, तो 1928 में भारत पहुँचा था और इसका विरोध इसलिए हुआ था कि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के किन्हीं तीन प्रभाव का वर्णन कीजिए। तो असहयोग आंदोलन का पहला प्रभाव है, पहला प्रभाव खिलाफत और असहयोग आंदोलन एक साथ चलाया जाए, और दूसरा था इसको अलग अलग चरणों में चलाना, तीसरा था विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार और स्वदेशी वस्तुओं को अपनाना, चौथा था अंग्रेजों द्वारा दी गई उपाधि को वापस करना, और पांचवा था सरकारी कार्यालय, स्कूल आदि को छोड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन को प्रारंभ करने के प्रमुख कारण कौन से थे? तो खिलाफत आंदोलन के प्रारंभ करने का प्रमुख कारण में से पहला कारण था तुर्की साम्राज्य खलीफा का अंग्रेजों द्वारा अपमान। खलीफा को तुर्की साम्राज्य जो खलीफा था उसको अंग्रेजों के द्वारा अपना अपमान किया गया था। और दूसरा था लखनऊ समझौता 1916 के बाद कांग्रेस के साथ मुस्लिम लीग का समझौता जो हुआ था। तीसरा असहयोग आंदोलन कांग्रेस द्वारा आरंभ होना तथा मुसलमानों का मिलकर खिलाफत आंदोलन के साथ करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम में बगान मजदूरों के लिए स्वराज की अवधारणा क्या थी? तो अनुबंध के नियमों का उल्लंघन, दूसरा हो जाएगा चाय बगानों से बाहर निकलना, तीसरा असहयोग आंदोलन में सम्मिलित होना, चौथा कृषि भूमि तथा सुखी सुख साधनों को प्राप्त करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीयों ने साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया? तो समय से पहले गठन करना, शासन में सुधार जैसी कोई बात नहीं, एक भी भारतीयों को इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था और समय से पहले इसको गठन कर दिया गया था, शासन में कोई सुधार की बात नहीं कही गई थी, इसलिए इसको विरोध किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लोग रॉलेट एक्ट के विरोध में क्यों थे? तो यह एक काला कानून था और इस कानून के अंतर्गत किसी को लंबे समय तक जेल में डाला जा सकता था और यह प्रथम विश्व युद्ध के दौरान ही भारतीय जनता को नियंत्रण में करने के लिए लाया गया था इस कानून को, और विश्व युद्ध के बाद इसे खत्म करना था, परंतु सरकार ने इसे बनाए रखा। तो इसका विरोध भारत की आम जनता के द्वारा किया गया था और इसको काला कानून के नाम दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला क्यों लिया? तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का फैसला लेने का वापस इसलिए किया था कि असहयोग आंदोलन अहिंसा पर आधारित था। चौरी चौरा जो घटना घटी थी अहिंसात्मक हो गया था। दूसरा था आंदोलनकारियों में निरस्ता आ गई थी। और चौथा जो चौरी चौरा का आंदोलनकारियों द्वारा 22 पुलिस वालों को चौकी में जिंदा जलाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौते की विशेषताएँ बताइए, क्या विशेषता है? तो इसमें विशेषता ये है कि पाँच मई उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था और ये सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित कर दिया जाए और पुलिस द्वारा किए अत्याचार की निष्पक्ष जाँच की जाए और नमक पर लगाए गए सभी कर हटाए जाएँ। तो इस प्रकार से गांधी इरविन समझौते को विशेष की विशेषता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन पर स्पष्ट टिप्पणी करें। तो इसमें गांधी जी ने सन उन्नीस सौ तीस को दांडी नामक स्थान पर नमक कानून तोड़कर तोड़कर शुरू किया। उन्नीस सौ चौंतीस तक आंदोलन को चलाना और गांधी जी ने विद्यार्थियों को स्कूल और कॉलेजों, विधायकों, विधान पालिका, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार आरंभ करना, स्वदेशी वस्तुओं को अपनाना, मुस्लिम एकता पर बल देना, ये सविनय अवज्ञा आंदोलन में ये बात रखी गई थी के दौरान। 1916 ईस्वी में के लखनऊ समझौता का क्या महत्व था? तो 1916 ईस्वी के जो लखनऊ समझौता था उसका महत्व में पहला महत्व ये होगा कि कांग्रेस के नरम दल और गरम दल, जो कांग्रेस का, कांग्रेस जब दो, जो दो भागों में बटा हुआ था 1907 ईस्वी में आपको याद होगा कि 1907 ईस्वी में सूरत अधिवेशन के समय कांग्रेस दो भाग में बट गई थी, नरम दल में और गरम गरम दल में। तो 1916 ईस्वी में लखनऊ समझौते के बाद 1916 में दोनों दल एक एक मंच पर आ, आ गए थे, गरम दल भी और नरम दल भी। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच समझौता हुआ था। दोनों ने संयुक्त होकर अंग्रेजों से अपनी मांगों को लेकर सामना सामना किया। बाल गंगाधर तिलक का इसमें बहुत बड़ा योगदान था। ये गरम दल के नेता थे बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्लूरी सीताराम राजू कौन थे? असहयोग आंदोलन में उनको, उनके योगदान को बताइए। तो अल्लूरी सीताराम राजू ने आंध्र प्रदेश की गुडेम पहाड़ियों के आदिवासी किसानों का नेतृत्व किया और ये एक रोचक व्यक्ति थे। इन्हें खगोलीय ज्ञान प्राप्त था। लोगों का मानना था कि उनके पास विशेष शक्तियाँ हैं जिससे वह लोगों को स्वस्थ कर सकते हैं। तो इस तरह का लोगों के मन में विश्वास था उनके प्रति। और तीसरी बात यह है कि ये गांधी जी के प्रशंसक भी थे। चौथा कि उन्होंने लोगों को खादी पहनने और शराब छोड़ने को कहा और लो उन्होंने हिंसा द्वारा ही अपनी बात मनवाने को कहा। और छठा पॉइंट ये है कि 1924 को राजू को राजू को फांसी पर लटका दिया गया था। अल्लूरी सीताराम राजू इनका पूरा नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन आरंभ किए जाने के कारण क्या थे और इस आंदोलन में समाज के विभिन्न वर्गों को हिस्सेदारी क्या थी और इसके कार्यक्रम, कार्यपद्धति, प्रगति और अंततः समाप्ति कैसे हुआ इसको समझाएँ। तो आंदोलन का कई कारण था, कोई एक कारण नहीं था असहयोग आंदोलन का। जैसे प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेजों द्वारा भारतीय जनता का शोषण, दूसरा अंग्रेजों द्वारा स्वराज प्रदान करने से मुकर जाना, क्योंकि अंग्रेजों द्वारा आश्वासन दिया गया था कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद इसको स्वराज दे दिया जाएगा भारतीयों को। तो इसमें अंग्रेज फिर मुकर गए बाद में, तो यह भी एक कारण बना। और तीसरा कारण रॉलेट एक्ट का पारित होना, और चौथा जालियांवाला बाग हत्याकांड, और पांचवा कलकत्ता अधिवेशन में 1920 में कांग्रेस द्वारा असहयोग आंदोलन को प्रस्ताव बहुमत से पारित होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और विभिन्न वर्गों की हिस्सेदारी, हाँ इसमें विभिन्न वर्गों की हिस्सेदारी कैसे थी, किस प्रकार के से थी? तो शहरों में आंदोलन और ग्रामीण इलाकों में विद्रोह, आदिवासी क्षेत्रों में विद्रोह हुआ, बागानों में स्वराज, यानी बागान में जो काम करने वाले मजदूर थे उनको ऐसा लगने लगा कि अब हमारा हमें स्वराज मिल गया है और अब हम स्वतंत्र हो गए हैं पूरी तरह से। तो इस प्रकार के लोगों के मन में भावना जागृत होने लगा। तो इस असहयोग आंदोलन के समाज के सभी वर्गों ने अपने अपने तरीके से हिस्सा लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसकी कार्य और प्रगति क्या था? तो चरणबद्ध योजना प्रक्रिया था इसका। प्रथम चरण में सरकारी पदवियों, नौकरियों, सेना, पुलिस और स्कूल विद्यार्थी परिषद और विदेशी वस्तुओं को बहिष्कार किया गया, त्याग किया गया। और दूसरा चरण में था व्यापक स्तर पर सविनय अवज्ञा आंदोलन का आरंभ होना शामिल था। और समाप्ति हुआ था गांधी जी द्वारा चौरी चौरा में जो हिंसात्मक घटना घटी थी, उसके बाद आंदोलन को वापस ले लिया गया था उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। तो इसी के बाद इसका समाप्ति हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन को प्रारंभ करने के मुख्य कारण क्या थे? भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में उनका, उसका क्या योगदान था? तो तुर्की साम्राज्य जो खलीफा का अंग्रेजों द्वारा अपमान हुआ था, लखनऊ समझौता में 1916 ईस्वी के बाद कांग्रेस के साथ मुस्लिम लीग का समझौता, 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच का समझ, दोनों के बीच में समझौता हो गया था। असहयोग आंदोलन कांग्रेस द्वारा आरंभ होना तथा मुसलमानों को मिलाकर खिलाफत आंदोलन के साथ करना एक खिलाफत आंदोलन को प्रारंभ करने का मुख्य कारण था। और इसमें योगदान ये था कि हिंदू और मुसलमानों में एकता का बीजारोपण हुआ, राष्ट्रीय आंदोलन को बल मिला।
तो ये असहयोग आंदोलन का मुख्य योगदान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रति लोगों और आ, सरकार ने किस प्रकार, लोगों और औपनिवेशिक सरकार ने किस प्रकार प्रतिक्रिया व्यक्त की? किन परिस्थितियों में गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लेने का निर्णय लिया? तो लोगों ने सरकारी कानूनों को भंग करना शुरू कर दिया। आंदोलनों को दबाने के लिए सरकार ने कठोरता से काम लिया। हजारों लोग जेल गए, गांधी जी को कैद कर लिया गया और अब जनता इसमें बढ़ चढ़कर भाग लेने लगी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सक्रिय राजनीति में भाग लेने से पूर्व गांधी जी ने किन किन स्थानों पर सत्याग्रह यानी आंदोलन किया था? इसके प्रारंभ होने के आ, में क्या कारण थे? तो सक्रिय राजनीति में भाग लेने से पूर्व गांधी जी 1916 ईस्वी में चंपारण सत्याग्रह किया था, 1917 होगा, नील के खेती वाले किसानों के पक्ष में। और खेड़ा सत्याग्रह 1918 में की गई थी, खेड़ा 1917 में चंपारण होगा, यहाँ पर रॉन्ग टाइप हो गया है। किसानों को लगान छूट दिलवाने के लिए खेड़ा सत्याग्रह हुआ था। और अहमदाबाद में मिल मजदूर हड़ताल 1918 में हुआ था, यह मिल के मजदूरों के द्वारा हड़ताल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध ने एक नई आर्थिक और राजनीतिक स्थिति पैदा कर दी थी, समीक्षा कीजिए। तो प्रथम विश्व युद्ध के उपरांत स्वराज देने का वचन नकार दिया गया था और आर्थिक स्थिति दयनीय, बेरोजगारी और बेकारी से मजबूर शिल्पकार आदि सभी ग्रसित थे। और तीसरा, युद्ध ने राष्ट्रीयता के भाव जागृत किए, लोग दमनकारी सरकार के विरुद्ध एकजुट हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी नमक यात्रा कई कारणों से उल्लेखनीय थी और सम, तो इसका समीक्षा कीजिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएँ क्या थी, इसके महत्व का वर्णन कीजिए। तो नमक कर ब्रिटिश सरकार का सबसे दमन दम, दमनात्मक पहलू बताया गया। गांधी जी द्वारा विश्वस्त वॉलेंटियरों के साथ नमक यात्रा शुरू और राष्ट्रीय आंदोलन से आम आदमी के मुद्दों मुद्दे को जोड़ना, कानून का उल्लंघन, प्रदर्शन और विदेशी चीजों का बहिष्कार, शराब की दुकानों पर पिकेटिंग। सभी लोग स्वराज की अमूर्त अवधारणा से प्रभावित नहीं थे। समाज के सभी वर्गों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा नहीं लिया और समाज के वर्ग एक दूसरे की तरफ संशंकित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रवाद की भावना पनपने के किन कारणों का योगदान था? राष्ट्रवाद के विकास का विश्व पर क्या प्रभाव पड़ा था? तो ज्यादा नहीं है, आइए देख लेते हैं, चार पांच क्वेश्चन और है इसी वीडियो में देख लेते हैं।
तो गांधी जी की नमक यात्रा कई कारणों से उल्लेखनीय थी। नमक कर ब्रिटिश सरकार को सबसे दमनकारी पहलू बताया उन्होंने और ब्रिटिश और गांधी जी द्वारा विश्वस्त वॉलेंटियरों के साथ नमक यात्रा शुरू की। राष्ट्रीय आंदोलन से आम आदमी के मुद्दों को जोड़ा गया, कानून का उल्लंघन हुआ और प्रदर्शन और विदेशी चीज़ों का बहिष्कार हुआ। शराब की दुकानों पर पिकेटिंग की गई। सभी लोग स्वराज की अमूर्त अवधारणा से प्रभावित नहीं थे। समाज के सभी वर्गों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा नहीं लिया और समाज के वर्ग एक दूसरे के तरफ़ सशंकित थे। तो ये था इसका सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमा, क्योंकि सभी लोग इसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा नहीं लिया था। अगर सभी लोग हिस्सा लिए होते तो सरकार औपनिवेशिक सरकार धराशायी होकर के उसी समय गिर जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रवाद की भावना पनपने के किन कारणों का योगदान था? तो बहुत सारा कारण था, एक कारण नहीं था। हम लोग पहले वीडियो में भी देखे चैप्टर में। तो साहित्य, लोक कथा, गीत और चित्रों के माध्यम से राष्ट्रवाद का प्रसार प्रचार हुआ। भारत माता की छवि रूप लेने लगी और लोक कथाओं द्वारा राष्ट्रीय पहचान बना। चिन्हों और प्रतीकों के प्रति जागरूकता जैसे झंडा हो गया और इतिहास की पुनर्ख्याति। इसके बावजूद धार्मिक सामाजिक आंदोलन जैसे ब्रह्म समाज हो गया और जो राजा राम मोहन राय के द्वारा उन्नीस सौ अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में चलाया गया था और दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज की स्थापना की गई थी, थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की गई थी। तो ये बहुत कई कारण था। समाज समाज समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, तो लोगों के इसमें इससे असंतोष था लोगों के मन में। और यह राष्ट्रीय राष्ट्र राष्ट्र भारत में राष्ट्रवाद की जागृति के लिए महत्वपूर्ण कारण बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम में बगान मजदूरों के लिए स्वराज की अवधारणा क्या थी? तो असम के जो बगान का मजदूर थे उनमें स्वराज की भावना अनुबंध के नियमों का उल्लंघन करना, चाय बागानों से बाहर निकलना, क्योंकि उनका ऐसा अब लगने लगा था कि महात्मा गांधी अब महात्मा गांधी अब जो है महात्मा गांधी के द्वारा हमारा देश जो है हमें हमें हम सबको स्वराज मिल गया है और हमारा देश स्वतंत्र हो गया है, तो हम पूर्ण रूप से स्वतंत्र हो गए हैं, तो हम चाय के बागान से कभी भी जा सकते हैं और कभी भी आ सकते हैं बाहर। तो असहयोग और इसके अलावा असहयोग आंदोलन में सम्मिलित होना और कृषि भूमि तथा सुख सुविधाओं को प्राप्त करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीयों ने साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया? तो भारतीयों में इसलिए किया था कि समय से पहले इसको गठन कर दिया गया था, शासन में सुधार जैसी कोई बात नहीं कही गई थी और एक भी भारतीय शामिल नहीं थे, इसलिए इसको विरोध किया गया था साइमन कमीशन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के लोग रॉलेट एक्ट के विरोध में क्यों थे? क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। तो यह एक काला कानून था और इस कानून के अंतर्गत किसी को लंबे समय तक जेल में डाला जा सकता था। प्रथम विश्व युद्ध के खत्म के करना था, पर सरकार ने इसे बनाए रखा था, रालट एक्ट को, इसीलिए इसको विरोध किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौते की विशेषता क्या थी? तो विशेषता थी कि 5 मई 1931 को गांधी इरविन समझौता हुआ था और सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया जाए, इस पर समझौता हुआ था। पुलिस द्वारा किए अत्याचार की निष्पक्ष जांच की जाए। तो ये गांधी इरविन जो समझौता हुआ था उसमें इरविन के द्वारा गांधी जी की बातों को नहीं मानी गई थी, तो गांधी जी ने पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरुआत कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सविनय अवज्ञा आंदोलन असहयोग आंदोलन के मुकाबले किस तरह अलग था, तो और इसकी क्या विशेषता थी? तो इस बार लोगों को न केवल अंग्रेजों का सहयोग मिलने के लिए बल्कि औपनिवेशिक कानूनों का उल्लंघन करने के लिए आह्वान किया जाने लगा था और देश के विभिन्न भागों में हजारों लोगों ने नमक कानून तोड़ा तथा सरकारी नमक कारखानों के सामने प्रदर्शन भी किया। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया जाने लगा। किसानों ने लगान चुकाने से मना कर दिया, साफ इनकार कर दिया। और वनों में रहने वाले लोग में जो लोग थे उन्होंने कानून को उल्लंघन करना आरंभ कर दिया गया, कर दिया। वन से लकड़ी बीनना शुरू कर दिया उन्होंने और जानवरों को भी जंगल के अंदर घुसाना शुरू कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्याग्रह के विचार का क्या अर्थ है? तो सत्याग्रह के विचार का अर्थ है सत्य के लिए आग्रह करना, प्रतिशोध या बदले की भावना के बिना संघर्ष करना, अहिंसा के बल पर संघर्ष करना, उत्पीड़क शत्रु को नहीं बल्कि सभी लोगों की हिंसा की अपेक्षा सत्य को स्वीकार करने पर विवश करना। तो ये थे आज के हमारे इस चैप्टर भारत में राष्ट्रवाद चैप्टर से बहुत बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड साथ में शेयर भी ज़रूर करें। Thank you.